भारत के पूर्व प्रधानमंत्री Rajiv Gandhi की निर्मम हत्या करने वाले दोषी पैरोल पर बाहर हैं, जिन्हें कोरोना महामारी के प्रकोप के दौरान रिहा किया गया था। वहीं हत्याकांड में दोषी लगातार समय से पहले रिहाई की मांग कर रहे थे, जिसको लेकर आज Supreme Court में सुनवाई हुई। तो मामले में आज क्या कुछ हुआ और Supreme Court का क्या है रुख इस मामले को लेकर, चलिए देखते हैं ये रिपोर्ट। पूर्व प्रधानमंत्री Rajiv Gandhi जान लेने के मामले के दोषी समय से पहले रिहाई चाहते हैं, जिसके लिए उन्होंने Supreme Court का दरवाजा खटखटाया और आज कोर्ट में मामले की सुनवाई हुई और कोर्ट ने दोषियों को अंतरिम जमानत देने से इनकार कर दिया। इसके साथ ही कोर्ट ने आजीवन कारावास की सजा काट रही दोषी नलिनी और रविचंद्रन के समय से पहले रिहाई की याचिका पर केंद्र और तमिलनाडु सरकार को नोटिस जारी किया है। आपको बता दें कि दोनों दोषियों ने Supreme Court में याचिका दायर कर पेरारीवलन की तरह समानता के आधार पर रिहा करने की मांग की है। मामले का फैसला होने तक अंतरिम जमानत की भी मांग की थी, लेकिन कोर्ट ने जमानत देने से मना कर दिया। दरअसल Supreme Court ने 18 मई को Rajiv Gandhi हत्याकांड के दोषियों में से एक पेरारीवलन को रिहा कर दिया था। इससे पहले नलिनी और रविचंद्रन ने राहत की मांग करते हुए मद्रास हाईकोर्ट का दरवाजा खटखटाया था, लेकिन हाईकोर्ट ने याचिका पर विचार करने से इनकार कर दिया था, जिसके बाद दोषी Supreme Court पहुंचे थे। याचिकाकर्ताओं को पूर्व प्रधानमंत्री Rajiv Gandhi के मामले में आतंकवादी और विघटनकारी गतिविधि अधिनियम उन्नीस सौ पिचासी के तहत गठित विशेष अदालत द्वारा दोषी ठहराया गया है। नलिनी को 25 अन्य लोगों के साथ उन्नीस सौ अट्ठानवे में टाडा कोर्ट ने मौत की सजा सुनाई थी। जब मामला Supreme Court पहुंचा तो जस्टिस के टी थॉमस ने 19 दोषियों को बरी कर दिया, लेकिन नलिनी सहित उनमें से चार की मौत की सजा को बरकरार रखा। तीन अन्य को आजीवन कारावास की सजा सुनाई गई, उनमें रविचंद्रन भी शामिल था। नलिनी की मौत की सजा को तमिलनाडु सरकार ने 2000 में आजीवन कारावास में बदल दिया। 2018 में अन्ना द्रमुक मंत्रिमंडल ने सात दोषियों की रिहाई की सिफारिश की, लेकिन राज्यपाल ने इस छूट को देने से इनकार कर दिया था। वहीं अब एक बार फिर दोषियों ने याचिका लगाई है, जिस पर कोर्ट ने केंद्र और सरकार को नोटिस भेजा है। हालांकि केंद्र हमेशा से दोषियों को रिहाई देने के खिलाफ ही रहा। ऐसे में देखना होगा कि इस बार केंद्र क्या जवाब दाखिल करता है। वहीं अब इस मामले में अगली सुनवाई 15 अक्टूबर को होगी। db live ki report.